Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की collectivereading है और आज हम करने जा रहे हैं channeled messages आपके पर्सन की तरफ से। सो, सबसे पहले जितने भी लोग क्रिसमस सेलिब्रेट कर रहे हैं, आप सब लोगों को मेरी तरफ से happy Christmas. I really hope कि ये दिन आप लोगों का बहुत अच्छा गुजरे और जो नया साल आने वाला है आप लोगों के लिए बहुत सारी खुशियाँ लेकर आए और जो भी आप मैनिफेस्ट करना चाह रहे हैं अपनी ज़िंदगी में वो ज़रूर मैनिफेस्ट हो। सो, ये रीडिंग बिल्कुल timeless है, जब भी आप देखेंगे, जब भी आपकी नज़र से गुजरेगी, ये आपका उस वक्त का मैसेज होगा। सो, मैं हमेशा आपसे कहती हूँ कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी Final Destination सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है कि फाइनली आपकी लाइफ में क्या होना है। इसलिए आप लोगों ने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। इसके अलावा मेरे जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं, thank you so much आप सबके प्यार और सपोर्ट के लिए। I truly deeply appreciate each one of you and I love you all. So अगर आप नए हैं मेरे चैनल पर, आपने भी इसको सब्सक्राइब करना नहीं भूलना। पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिएगा और share भी कर दीजिएगा। सो, मैंने कुछ दिन पहले एक पोल करवाया था अपने चैनल पर कि इंट्रो होना चाहिए या नहीं। सो, ज़्यादातर लोगों ने वोट दिया कि इंट्रो होना चाहिए। सो, अभी भी वो पोल मेरे कम्युनिटी सेक्शन में, अगर आप चाहें तो वहाँ जाकर वोट ज़रूर कीजिएगा, because मैं उसको नोटिस अभी भी कर रही हूँ। सो, गुजरते, हर गुजरते दिन के साथ वहाँ पर वोटिंग हो रही है। सो, उसमें अभी तक रिज़ल्ट यही आया है कि आ, मुझे इंट्रो रखना चाहिए। सो, इसलिए मैं इंट्रो अभी फ़िलहाल रखूँगी और मैं देखूँगी कि वोटिंग कहाँ तक जाती है। सो, इसके अलावा मेरी इस जर्नी पर जितने लोग मेरे साथ रहे शुरू से अब तक, जिन्होंने मुझे सपोर्ट किया है, thank you so much. आप लोगों के लिए एक्स्ट्रा प्यार है आ, जो लोग मुझे शुरू से अब तक सपोर्ट कर रहे हैं और जिन्होंने अभी नया नया सब्सक्राइब किया है, thank you so much. I really hope कि मेरी वीडियोस आपके लिए किसी ना किसी तरह हेल्पफुल हों एंड I am so happy कि आप सब लोग you know इस चैनल का हिस्सा हैं, बल्कि ये चैनल है ही आप लोगों के लिए ऑब्वियसली। uh, इसके अलावा क्या मैं आप लोगों से कहना चाहती थी, वैसे तो बहुत कुछ कहना चाहती हूँ, बट यस, uh, बहुत से लोग ये मुझसे कहते हैं कि आप अपना फेस रिवील करें, सामने आएँ। तो मैं इंस्टा पे आऊँगी आप लोगों के सामने, बट हंड्रेड के जब हमारा कंप्लीट हो जाएगा यहाँ पर यूट्यूब पर। तो आपने अगर मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है, वहाँ पर आप कर लीजिए, और डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम का लिंक है, वहाँ पर आप मुझे फॉलो कर लीजिए। मैं वहीं पर फेस रिवील करूँगी और हंड्रेड के जब हमारे कंप्लीट हो जाएंगे, I really hope कि नेक्स्ट ईयर हमारा हंड्रेड के कंप्लीट हो जाए, फिर मैं आप लोगों के सामने ज़रूर आऊँगी। सो let's start. Intro आज बहुत लंबा हो गया है, I know. So let's see आपके पर्सन क्या कहना चाहते हैं आपसे। सबसे पहले हमारे पास page of cups, Three of wands. So maybe आप अपने पर्सन की तरफ से अपॉलोजी का इंतज़ार कर रहे हैं, टेक्स्ट मैसेज का इंतज़ार कर रहे हैं। Ten of wands, king of swords और बॉटम ऑफ द डेक पर हमारे पास है ten of swords. So ten ten किसी के लिए सिग्निफिकेंट हो सकता है। आई रियली फील आप लोग इस वक्त इंतज़ार में हैं कि आपके पर्सन की तरफ से कोई मूव वो करें, कोई एक्शन वो लें। आप इस वक्त बहुत ज़्यादा इंतज़ार में हैं। सो, आप लोग इस वक्त बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में भी नज़र आ रहे हैं मुझे, बिकॉज आई डू फील कि यहाँ पर सेपरेशन सिचुएशन है या ब्रेकअप सिचुएशन है। आप लोग इस वक्त साथ नहीं हैं और सिचुएशन बहुत ज़्यादा पेनफुल है। और उसकी वजह यह है कि ये इंसान आपके साथ शायद इन्होंने मिसबिहेव किया या बहुत ज़्यादा कोल्ड हुए, कुछ ना कुछ आपके पर्सन ने आपको बहुत ज़्यादा हर्टफुल कहा है, जिसके बाद आप लोगों के दरमियान ये सिचुएशन बनी है। सो, ये इंसान आपसे ये कहना चाहते हैं कि जो उन्होंने आपसे कहा वो ऑथेंटिक होना चाहते थे, वो आपके साथ ट्रू होना चाहते थे। वो जानते हैं कि उनके अल्फाज ने आपको बहुत ज़्यादा हर्ट किया है, वो आपको हर्ट करना नहीं चाहते थे। एंड वो आपसे ये भी कहना चाहते हैं कि बिलीव मी, मैं मुझे भी बहुत ज़्यादा तकलीफ़ है इस वक्त। सो, आपके पर्सन आपको ये मैसेज देना चाहते हैं कि अगर वो आपके साथ इस वक्त नहीं हैं, वो भी बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में हैं, उन्हें भी ये सिचुएशन बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दे रही है और उनके दिल पे बहुत बोझ है कि उन्होंने शायद आपको बहुत ज़्यादा डांट दिया, मे बी आपके ऊपर शाउट किया या कुछ बहुत हर्टफुल आपसे कहा। सो वो आपको हर्ट करना नहीं चाहते थे, कभी उन्होंने जानबूझकर ये नहीं सोचा कि वो आपको हर्ट करें, आपको तकलीफ़ दें। वो भी इस वक्त बहुत ज़्यादा पेन में हैं। सो आपके पर्सन आपको ये भी बताना चाहते हैं कि उनकी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा बर्डन है, बहुत से प्रॉब्लम्स हैं जिन्हें वो फेस कर रहे हैं। यहाँ पर Aries, Leo, Sagittarius, Libra, Gemini, Aquarius, Pisces, Cancer, Scorpio, ये एनर्जीज़ हैं, ये स्टार साइंस हैं। लेकिन मैं आपसे हमेशा कहती हूँ कि आपने एनर्जी पे फोकस करना है, स्टार साइन पर नहीं करना है। अगर एनर्जी मैच होगी तो बिल्कुल आपकी रीडिंग है, स्टार साइंस को लेकर आपने परेशान नहीं होना। इसके अलावा आपके पर्सन आपसे ये कहना चाहते हैं कि आप उनका इंतज़ार करें। अब it's totally up to you कि आपने क्या करना है, बट ये चाहते हैं कि आप पेशेंटली उनका इंतज़ार करें। मे बी आपके आपके पर्सन आपको ये कहना चाहते हैं कि वो बहुत जल्दी ट्रैवल करने वाले हैं अगर आप दोनों के दरमियान लॉन्ग डिस्टेंस है। सो ये इंसान आपसे ये कह रहे हैं कि जस्ट वेट फॉर मी, वो इस अपॉलोजी के साथ, वो इस नई ऑफ़र के साथ आपकी लाइफ में वापस ज़रूर आएंगे। This is not the end, वो आपसे ये भी कहना चाहते हैं और वो बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं आपके बारे में, वो आपको ये भी बताना चाहते हैं। सो, अगर आप ये सोच रहे हैं कि वो बहुत आसानी से आपकी ज़िंदगी से चले गए या उन्हें कोई परवाह नहीं है आपकी, वो आपको ये बताना चाहते हैं कि उन्हें परवाह है और जितना इस सारी सिचुएशन ने आपको अफेक्ट किया है उतना ही ये सिचुएशन उन्हें भी अफेक्ट कर रही है। वो भी इस वक्त बहुत ज़्यादा सैड हैं और आप लोगों के दरमियान रिलेशनशिप ख़त्म नहीं हुआ है। आपके पर्सन ये आपसे कहना चाहते हैं कि हाँ मे बी हमारे रिश्ते को ठीक होने में शायद अब थोड़ा सा टाइम लगे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि ये रिश्ता हमेशा के लिए ख़त्म हो गया है। सो ये एक मेन मैसेज आपके पर्सन आपको देना चाहते हैं। लेट्स सी वो और आपसे क्या कहना चाहते हैं।
हमारे पास है number 43 deep knowing. So I do feel with the deep knowing, जैसा मैं पहले कह रही थी, आपके पर्सन आपको ये कहना चाहते हैं कि उन्हें पता है कि उनसे गलती हुई है। Number 9 treasure island. So इसका मतलब ये है कि आप उनकी ये विश फुलफिलमेंट हैं, आप उनके लिए इम्पॉर्टेंट हैं, आपको वो ट्रेजर करना चाहते हैं, इस कनेक्शन को, आपके साथ मेमोरीज़ को चेरिश करना चाहते हैं, आपके साथ और मेमोरीज़ बनाना चाहते हैं, आप उनके लिए बहुत ज़्यादा प्रेशियस हैं, ये इंसान आपको बताना चाहते हैं। और वो जानते हैं कि आपके साथ उनका कनेक्शन कितना इम्पॉर्टेंट है। And with the deep knowing वो जानते हैं कि उनसे मिस्टेक हुई है और वो चीज़ों को ठीक करना चाहते हैं, but they really don't know अभी कि कैसे वो आ, आप लोगों के दरमियान चीज़ों को हील कर सकते हैं। They just don't know. So अभी हम channeled messages पर भी आएंगे, हैंड रिटन channeled messages पर, बट पहले हम कुछ ऑरेकल्स देख लेते हैं। हमारे पास है वॉकिंग अवे नंबर 27। सो आपके पर्सन आपसे कहना चाहते हैं कि आपसे वॉक अवे करना उनकी सबसे बड़ी गलती थी, उन्हें बहुत ज़्यादा पछतावा है। नंबर 38 और ये है हार्ट चाक्रा जिसको आपके पर्सन हील करना चाहते हैं। सो ये इंसान आपको बताना चाहते हैं कि आज भी उनका दिल आपके लिए ओपन है, आज भी उनके दिल में आपके लिए फीलिंग्स हैं, उनका दिल हर्ट है आज भी आपके लिए, और आपसे मूव ऑन करना, आपसे वॉक अवे करना उनकी ज़िंदगी का सबसे डिफ़िकल्ट डिसीजन था, बहुत बोझ था उनके दिल पर। विद द टेन ऑफ वॉन्ड्स, जब वो आपसे वॉक अवे कर रहे थे उनके लिए आसान नहीं था, उनका दिल बहुत ज़्यादा तकलीफ़ में था जब वो आपसे दूर जा रहे थे। और वो आपसे ये कहना चाहते हैं कि it, it, it was not easy, उनके लिए ये बिल्कुल भी आसान नहीं था। अगर आपको लग रहा है कि वो बहुत आसानी से चले गए, उनके लिए ये बिल्कुल भी आसान नहीं था। और डीप डाउन वो ये भी जानते हैं कि उन्होंने आपको, आपके दिल को बहुत ज़्यादा दुखाया है, बहुत ज़्यादा आपको हर्ट किया है। So we have healing family issues. So हो सकता है कि आपके पर्सन के कुछ फैमिली इश्यूज़ भी हैं जिनको वो हील कर रहे हैं और वो आपको बताना चाहते हैं। फिर है हमारे पास रिट्रीट, और अगर हम यहाँ पे फैमिली का लफ्ज़ हटा भी दें तो वो आपके साथ जो भी इशू है उसको हील करना चाहते हैं, आपके साथ इस कनेक्शन को हील करना चाहते हैं। और यहाँ पर हार्ट चाक्रा का कार्ड इसलिए भी आया बिकॉज़ ये इंसान यू नो आपकी तकलीफ़ को कम करना चाहते हैं। लेकिन एक जो चीज़ जो मैं पहले कह रही थी वो ये कि दे डोंट नो कि कैसे होगा। सो आपसे ये कहना चाहते हैं कि वो हील करना चाहते हैं आपके दिल को, उन्होंने तकलीफ़ दी है, वो आपको हील करना चाहते हैं, इस रिश्ते को हील करना चाहते हैं, बट उन्हें समझ नहीं आ रहा कि वो क्या एक्शन लें या वो आपसे क्या कहें या वो क्या करें कि आप हील हो जाएं। They don't know. So let's see और वो आपसे क्या कहना चाहते हैं। सो इस कार्ड के ऊपर लिखा है The past is now behind you, release it and embrace new possibilities. A new path is now available to you, follow it with faith. So आपके पर्सन डायरेक्टली आपको ये भी कहना चाहते हैं अगर आपकी ज़िंदगी में कोई नई पॉसिबिलिटी, कोई नई अपॉर्चुनिटी आ रही है तो आप उसको अवेल कर लीजिएगा, बिकॉज़ वो जानते हैं कि उन्होंने आपको बहुत हर्ट किया और शायद उनकी यही सज़ा हो सकती है, बट वो चाहते भी हैं कि आप उनका इंतज़ार करें। सो ये सारा डिसीजन वो आपके ऊपर छोड़ते हैं कि आपने अगर वॉक अवे करना है वो आपके डिसीजन की रिस्पेक्ट करेंगे, बट उनका दिल ये चाहता है कि आप उनका इंतज़ार करें। और वो ये भी चाहते हैं जो पास्ट में हुआ आप लोगों के दरमियान उसको आप रिलीज़ कर दें, उसको आप भूल जाएं, उनके लिए कोई नफ़रत ना रखें आप अपने दिल में। एंड नेक्स्ट है, if you could do anything what would it be? The answer dwells in your heart, not in your mind, for the heart is the gateway to the soul. So I really feel के आपके पर्सन आपसे ये कहना चाहते हैं कि आप अपने दिल से पूछें, अपना दिमाग से नहीं, अपने दिल से पूछें कि आप क्या करना चाहते हैं। आप ज़िंदगी में मूव ऑन करना चाहते हैं या आप उन उनका इंतज़ार करना चाहते हैं। जो आपका दिल आपसे कहेगा आपने उसको फॉलो करना है। आपके पर्सन आपसे ये कह रहे हैं कि just follow your heart and your soul, और फिर वो आपके फ़ैसले को मानेंगे जो भी आपका फ़ैसला होगा। So let's see in regards to action, क्या वो कोई एक्शन लेंगे? फिर हम आएंगे channeled messages पर, हैंड रिटन मैसेजेस पर। दो कार्ड्स हम ले लेते हैं। इन रिगार्ड्स टू एक्शन, क्या वो कोई एक्शन ले सकते हैं? सो, इस कार्ड के ऊपर लिखा है no need to worry. So I feel आपके पर्सन आपसे कहना चाहते हैं कि आपने परेशान नहीं होना, there is no need to worry, बिल्कुल परेशान होने वाली कोई बात नहीं है। And be assertive, so be clear कि आप क्या चाहते हैं, अपने फ़ैसलों में, अपनी थॉट्स में, अपनी एफर्मेशंस में क्लियर रहें। जो आपने अपना माइंड एक सेट कर लिया है कि मुझे ये चाहिए, फिर उससे आपने पीछे नहीं हटना है और फिर लेस के लिए सेटल डाउन नहीं होना है। सो अगेन आपके पर्सन ये चाहते हैं कि आपके माइंड में, आपके दिल में कोई कन्फ्यूजन ना हो, जो आप चाहते हैं वो क्लियरली आप सोचें, राइट? ये आपके पर्सन का मैसेज है। अब हम channeled messages पर आएंगे और ये बहुत सारे हैं, सो इनको मैं आधा कर लिया है मैंने। सो पहले हम इसमें से लेंगे मैसेजेस, फिर हम अदर हाफ में से लेंगे। सो लेट्स स्टार्ट. इसको मैं यहाँ साइड पर कर देती हूँ। ओके, सो पहला मैसेज है हमारे पास, I want to hug you right now. So this is so sweet. आपके पर्सन आपको हग करना चाहते हैं, they want to feel you, they want to be with you, आपके साथ होना चाहते हैं, आपको मिस कर रहे हैं। फिर है don't cry my love. So वो नहीं चाहते कि आप रोएं। सो दे नो कि आप उनके लिए रोते भी हैं, आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई है उनकी वजह से, वो जानते हैं। I am working hard towards my goals. आपके पर्सन बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, अपने गोल्स पर बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। एंड आई ऑल्सो फील कि जो भी उनकी ज़िंदगी में इशू चल रहा है, फैमिली इशू या वर्क सिचुएशन जो भी, उसको भी वो हील करने की कोशिश कर रहे हैं। I think about you every single night. So वो आपके बारे में हर रात सोचते हैं जब वो सोने लगते हैं, और वैसे भी आई फील के सोचते हैं। Please don't ignore me. So वो चाहते हैं कि आप उन्हें इग्नोर ना करें।
मे बी आप उन्हें इग्नोर कर रहे हों, मे बी आप उनसे नाराज़ हों। I just couldn't reply. So maybe आपने उन्हें व्हाट्सएप पर कोई मैसेज किया, आ, कुछ आपने उन्हें रीच आउट किया या कॉल किया, उन्होंने रिप्लाई नहीं किया, कॉल बैक नहीं की। सो वो आपसे कह रहे हैं कि आप उन्हें इग्नोर ना करें, बस वो नहीं कर सके रिप्लाई फॉर वट एवर रीज़न नहीं कर सके। This love is intense. So ये कनेक्शन, ये, ये लव उनके लिए इंटेंस है, डिफरेंट है। Do you feel the same as I do? So वो जानना चाहते हैं कि क्या आप भी उनके लिए वही फील करते हैं जो वो आपके लिए फील करते हैं, बिकॉज मे बी वो ये सोचते हैं कि अब शायद आपको उनसे नफ़रत हो जितना उन्होंने आपको हर्ट किया है। So they want to know कि आप भी उनके लिए अब अभी भी प्यार दिल में रखते हैं या नहीं। But deep down they know कि आप अभी भी उनसे प्यार करते हैं। I know you still love me. So deep down उन्हें फील होता है कि आप अभी भी उनसे प्यार करते हैं। डांस फॉर एवर, आप में से कोई डांसर हो सकता है। So they really want to dance, या अगर आप लोगों ने डांस किया था उन्हें याद है वो dance. Next is promise me you won't give up on us. So वो नहीं चाहते कि आप उन पर गिव अप करें, वो आपसे वादा लेना चाहते हैं कि आप उन्हें नहीं भूलेंगे, गिव अप नहीं करेंगे। You deserve everything the world has to offer. So आप बहुत ज़्यादा डिज़र्व करते हैं, हर अच्छाई, हर अच्छा अच्छी चीज़ डिज़र्व करते हैं आप, आप बहुत ज़्यादा डिज़र्व करते हैं। I regret my actions, I wish I could turn back the time. So they really wish कि वो um, वक्त को पीछे ले जाएं और अपने एक्शंस पर उन्हें बहुत ज़्यादा पछतावा है जो उन्होंने किया, जिस तरह आपको ट्रीट किया। सो वो उन वो बहुत ज़्यादा विश करते हैं कि वो वक्त को पीछे ले जाएं और चीज़ें डिफरेंट होती। I am going crazy. So अपनी थाट्स की वजह से, क्योंकि बहुत ज़्यादा थाट्स हैं उनके जहन में, so they are going crazy, उनको समझ नहीं आ रहा कि मैंने क्या करना है। Next is I wish I could tell you how much I love you. Okay, आज ये जो हम रीडिंग कर रहे हैं, I really feel कि आप लोगों को फील हो रहा है कि आप लोगों की सिचुएशन होपलेस सी है, you know, और इसीलिए आप देखें कि आपके पर्सन विश कर रहे हैं। सो मे बी उनके लिए इट्स समथिंग कि जो शायद कभी हील ना हो या हील होना बहुत मुश्किल है, इसलिए वो विश कर रहे हैं कि वो अपनी फीलिंग्स आपको बता सकते हैं, आपको बता सकते हैं कि आपसे अभी भी प्यार करते हैं, उन्हें कितना पछतावा है। दे रियली विश के वो आपको बता सकते, वक्त को पीछे ले जाते। सो मे बी आपके पर्सन ने कुछ ऐसा किया जिसको हील करना बहुत मुश्किल है आप दोनों के लिए। This love is pure, but वो ये आपसे कहना चाहते हैं कि उनकी फीलिंग्स आपके लिए हमेशा ट्रू थी, उनका प्यार आपके लिए ट्रू था। The real me might disappoint your fantasy. So maybe आपके पर्सन ने ऑलरेडी आपको डिसअपॉइंट कर दिया है जब आपको कुछ चीज़ें उनके बारे में पता चलीं, या वो ये सोच रहे हैं कि अगर कुछ चीज़ें पता आपको चलेंगी तो आप बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंट होंगे। I need more time. तो आपके पर्सन को टाइम और चाहिए, वो रेडी नहीं है अभी भी। सी, मैं शुरू में भी इस रीडिंग के यही कह रही थी कि आपके पर्सन आपको मिस भी कर रहे हैं, आपसे प्यार भी करते हैं, but they don't know, they don't have any idea कि चीज़ों को वो हील कैसे कर सकते हैं, उनके पास कोई प्लान नहीं है। Things aren't always as they seem. So चीज़ें हमेशा वैसी नहीं होती जैसी दिख रही होती हैं।
मे बी आपको इस वक्त ये लग रहा हो या दिख रहा हो कि वो खुश हैं, वो ठीक हैं, ऐसा नहीं है। You are perfect with your imperfections. So they really love you as you are. जो भी आप हैं, आपके फ्लॉज, आपकी अच्छाई, हर चीज़, they they love everything about you. आप में कोई कमी नहीं है। I didn't mean to hurt you. So वो आपको हर्ट नहीं करना चाहते थे, उनकी इंटेंशन आपको हर्ट करना नहीं थी। मे बी वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू आपको नहीं समझा पाए <clears throat> या सही से कन्वे नहीं कर पाए अपनी बात, बट मकसद उनका आपको हर्ट करना नहीं था। You will always be in my heart. So आप उनके पास हों या ना हों, आप हमेशा उनके दिल में रहेंगे, वो आपसे कहना चाहते हैं। I am so heartless, can't feel your pain. So sometimes वो ये जानते हैं कि कभी कभार वो सेल्फिश भी हो जाते हैं, आपका दुख उन्हें नहीं आ, समझ में आता, नहीं फील कर पाते हैं आपकी पेन, हार्टलेस से हो जाते हैं। I want to tell you how I feel. वो आपको बताना चाहते हैं, दे रियली विश कि वो आपको बता सकते हैं कितना वो आपसे प्यार करते हैं और वो आपको बताना चाहते हैं कि वो कैसा फील करते हैं आपके लिए। I am so restless, can't do anything without you. So आपके पर्सन काफ़ी ज़्यादा रेस्टलेस हैं, बेचैन से हैं और आपकी कमी को बहुत ज़्यादा महसूस कर रहे हैं। Next is I am waiting for a miracle. So maybe आप दोनों को फील होता है कि अब कोई मिरेकल ही होगा जो <clears throat> आप दोनों को फिर से मिलाएगा। माय बिलवेड। सो ये इंसान अभी भी आपसे प्यार करते हैं और सोचते हैं कि आप अभी भी उनकी गर्लफ्रेंड हैं या आप अभी भी उनके बॉयफ्रेंड हैं, अभी भी आप दोनों का रिलेशनशिप है still, do you still love me. So ये इंसान डीप डाउन जानते भी हैं कि आप उनसे अभी भी प्यार करते हैं, बट फिर भी दिल में छोटा सा एक डाउट भी है कि शायद आपको अब उनसे नफ़रत हो। So they want to know, वो जानना चाहते हैं कि क्या अब भी आपको उनसे प्यार है या नहीं। I can't hide my feelings any more. So sometimes वो इतनी ज़्यादा ये स्ट्रॉन्ग एनर्जी फील करते हैं, आपकी तरफ एक पुल महसूस करते हैं कि उनसे रहा नहीं जाता है, दे गो क्रेज़ी और उनका दिल करता है कि वो आपको बताएं how much they miss you and how much they love you. I made a huge mistake. So this is the thing कि आपके पर्सन को रियलाइज़ हो रहा है कि उन्होंने बहुत बड़ी गलती की। और आप देखें कि मैं रीडिंग के शुरू में भी जब ऑरेकल्स आए, मैं आपसे कह रही थी कि वो ये सोचते हैं कि आपसे वॉक अवे करना उनकी बहुत बड़ी मिस्टेक थी। This is true love. Wow, this is true love, this is pure love, this love is intense, this is true love. So अब हम दूसरे हाफ में से ले लेते हैं, दूसरे हाफ में से अब हम कार्ड्स लेंगे। ओके, कुछ तो गिर गए, ये भी हम रख लेते हैं। सो इस पर लिखा है सोलमेट ट्विन फ्लेम। या आपके सोलमेट या आपके ट्विन फ्लेम हो सकते हैं, but regardless of labels.
Fantasizing about you, so ये इंसान फैंटेसाइज करते हैं आपको, बहुत ज़्यादा सोचते हैं आपके बारे में। Let me carry your burden, and I feel कि इसमें भी एक, एक दुख सा है, यू नो, उनके दिल में ये फीलिंग आती है कि काश वो आपकी सारी तकलीफ़ें ले लेते, यू नो, आपको तकलीफ़ ना देते। Next is all I have is you and that is everything. So they feel कि उनकी ज़िंदगी में वाहिद खुशी आप हैं, उनकी ज़िंदगी में और तो बहुत ज़्यादा स्ट्रगल है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, बट आप वो, वो इंसान हैं पहला और आखिरी जिसको देख के वो अपनी तकलीफ़ भूल जाते हैं और सिर्फ आप ही हैं जो उन्हें अंडरस्टैंड भी करता है या करते हैं। I am so unhappy. So ये इंसान बिल्कुल भी खुश नहीं है। <clears throat> Next is I know now what I have lost. So आपके पर्सन को बहुत ज़्यादा पछतावा हो रहा है, उन्हें, उन्हें एहसास हो रहा है कि उन्होंने क्या खोया है। I am sinking between heaven and disaster. So आपके पर्सन एक बहुत ही, वो आपसे कहना चाहते हैं कि मुश्किल जगह पर हैं अपनी ज़िंदगी में। I still see a future with you, but फिर भी दिल में छोटी सी है चाहे, लेकिन होप है आप दोनों के फ्यूचर को लेकर अभी भी उनके दिल में। Your eyes are so deep, आपकी आंखें बहुत डीप हैं, बहुत खूबसूरत हैं। Next is you are the only one for me. So आपके अलावा कोई उनसे प्यार कर नहीं सकता है, आपके अलावा कोई उन्हें और अंडरस्टैंड कर नहीं सकता है। So you are the only one, और आप, आपसे कोई मुकाबला भी नहीं कर सकता। I will confess. सो वो कन्फेस करना चाहते हैं अपनी फीलिंग्स, वो कन्फेस करना चाहते हैं, एडमिट करना चाहते हैं कि वो आपके बिना नहीं रह सकते हैं। और अगर ये अनकन्फेस्ड सिचुएशन है तो भी वो कन्फेस करना चाहते हैं अपनी feelings. Dreaming about you all the time. So ये इंसान बहुत ज़्यादा आपके बारे में सोचते हैं। They dream about you a lot, fantasize about you a lot. Will you accept me for who I really am? So उनके दिल में ये है डर कि पता नहीं आप उन्हें कम्प्लीटली एक्सेप्ट करेंगे या नहीं, अब आप उन्हें पता नहीं एक्सेप्ट करेंगे या नहीं, मे बी जो हुआ उसके बाद आप अब उन्हें एक्सेप्ट करेंगे या नहीं। I am a loser. So maybe आपके पर्सन को ये फील होता है कि वो लूज़र हैं, उन्होंने ज़िंदगी में कुछ नहीं किया, you know. Will you marry me? So they still see a future and will you marry me? So yes, कहीं ना कहीं उनके दिल में ये ख्वाब, ये ख्वाहिश, ये फैंटेसी है कि एक दिन हमारी कमिटमेंट होगी, शादी होगी, you know. And then wow I love you. और यहीं पर हम रीडिंग को ख़त्म करेंगे कि ये इंसान स्टिल आपसे प्यार करते हैं, इसमें कोई शक नहीं है कि they still love you. So आपके पर्सन का आपके लिए आज ये मैसेज है कि तकलीफ़ उन्हें भी है आप लोगों की सेपरेशन की, उन्हें भी दुख है, उन्हें भी ये सिचुएशन अफेक्ट कर रही है। इसका मतलब ये नहीं है कि उन्हें परवाह नहीं है या उन्हें प्यार नहीं है। So they really want to say कि वो आपसे अभी भी प्यार करते हैं और शायद पहले से भी ज़्यादा करते हैं, बट they don't know कि वो सिचुएशन को हील कैसे करेंगे आपके साथ। सो, ये आप लोगों की आज की रीडिंग थी।
कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सो अगेन जाते जाते जितने भी लोग क्रिसमस सेलिब्रेट कर रहे हैं, आप सब लोगों को मेरी तरफ से happy Christmas. I really hope आपका आज का दिन बहुत अच्छा रहे, बहुत सारी खुशियाँ आप लोगों की ज़िंदगी में आएँ। सो इसके अलावा मेरी हमेशा आप लोगों के लिए दुआ होती है कि आप अपनी ज़िंदगी में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी ज़िंदगी में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। I see you in my next video. Till then, love you lots, bye bye.